हेलो फटेटो अभी वादान आपका एक्जिमर के इस नए वीडियो एपिसोड में बजार में मिलने वाली रेडी टू इड चीजों का सेवन तो आप रोज ही करते होंगे जैसे कि चिप्स, कोल रिंग, चॉकलेट, एनर्जी डिंग, कॉन फ्लेक्स लेकिन इन चीजों को खान क्या पढ़ता है आपके सरीर पर इसका असर यही है आज के इस वीडियो का विशह जिसमें आज आप जानेंगे टिप्स, चॉकलेट, कॉन फ्लेक्स और आइसक्रीम खाने के क्या है नुकसान ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आज आपकी चानक को और आइए अब बास सुरू करते हैं आज के विशह के बारे में कि चिप्स खाने के क्या है नुकसान दर असल चिप्स खाने से ज्यादा खाने की लत लगती है हम चिप्स रोज कितनी बार खाते हैं सायद हमें यह यहाद नहीं होता कि हम कितनी मात्रा में एक बार चिप्स जीप नमकीन चीजों को ज़्यादा पसंद करती है, जैसे ही नमक के तत्त वाली कोई चीज जीप पर लगती है, वो आपको और खाने के लिए मजबूर करती है, इसलिए आपको अंदाजा ही नहीं लगता और कुछ ही मिनट में आप चिप्स का पूरा पैकेट सफा चट कर जा आपका ब्लेड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, इसलिए अगर आप चिप्स को ना खाएं, तो आपके सरीर पर बहुत बड़ा आपका एहसान होगा, और आईए अब बात करते हैं चॉकलेट के नुकसान के बारे में, चॉकलेट दिमाग को खुस करती है, साइध ही कोई ब गोर्टोनिन नाम का एक हॉर्मोन निकलता है, जिसे हैप्पी हॉर्मोन भी कहते है, जो दिमाग को खुस मह्सूस कराता है, चॉकलेट को जब सरीर पचाता है, तो इसके कुछ तत्व गुट कोलेस्टवल बनाते हैं, और कुछ तत्व फैट के रूप में जमा हो जाते हैं, इससे खून में सुगर की मात्रा बढ़ जाती है और आजकल बाजार में जो चौकलेट ब्रैंड उपलब्ध हैं उनमें चीनी परचूर मात्रा में होती है इसलिए चौकलेट का सेवन बहुत ही सीमित मात्रा में करना चाहिए और चौकलेट के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं, लिंक हमने डिस्किप्शन और आई बटन में दे रखा है, और आईए अब बात करते हैं कॉन्फलेक्स के नुकसान के बारे में, ऐसा माना जाता है कि कॉन्फलेक्स नास्ते के लिए सबसे बहतर चीज होते हैं, जैसे ही आप इन्हें खाना सुरू करते हैं, इनमें मौजूद मिठास और नमक, दोनों चीजें जीप को पसंद आ जाती हैं, कॉन्फलेक्स में फैट की मात्रा कम होती है और इसमें फाइबर भी होता है, इसे खाने के 10 से 20 मिनट के बाद ही इसमें मौजूद सभी जरूरी पोसक्त तो सरीर में घुल जाते हैं और पज जाते हैं, कॉन्फलेक्स खाने के 2 घंटे बाद ही आपको भूंक लग जाती है, इसलिए विसे सग्ग कहते हैं कि कॉन्फलेक्स से बहतर है कि आप नास्ते में ज्यादा फाइबर और पोसक तत्तों वाली चीजे खाईए, जो देर तक स आइसक्रीम के जर ये सरीर में जमा हो रहा है, दरसल कोई भी ठंडी चीज जीव को सुन कर देती है, जिससे स्वात का हैसास कम होता है, इसलिए आइसक्रीम बनाने वाली कंपनियां उसमें एक्स्ट्रा सुगर डालती हैं, जिससे मीठे और फ्लेवर का टेस्ट जादा आए आइसक्रीम में मौझूद अधिक फैट, आइसक्रीम खाने के 2-3 घंटे बाद सरीर में घुलना सुरू होते हैं, और इसके 2-3 घंटे बाद ही सरीर इस फैट को पछा पाता है, आइसक्रीम का फैट सरीर के अंगों के पास जाकर जमा हो जाता है, इसलिए ऐसा कहा जाता है क कभी कभी आइस्क्रीम खाना और बेहदी सीमित मात्रा में खाना अच्छा है और बाजार में जो आइस्क्रीम ब्रैंड मिल रहे हैं उनके बारे में अगर आप ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और इंतजार रहेगा कमेंड कीजिएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और किसी से शेयर भी जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका कोटिश धन्यवाद नमस्कार